Welcome to cryptonic one बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो दोस्तों आ, काफी लोग मेरे से ये सवाल करते हैं कि web3.0 का इकोसिस्टम का कोई लो कैप टोकन बता दो जो बड़ा मुश्किल है आज की डेट में बताना। आ, जो web3.0 के बहुत सारे जो टोकन क्लेम करते हैं कि हम web3.0 के से रिलेटेड हैं, लेकिन बहुत सारे जो क्या पता फ्यूचर में कौन सा टोकन क्या स्कैम करेगा, तो अच्छे वाले टोकन है वो लो कैप नहीं है, तो बड़ा मुश्किल है जो आ, कुछ टोकन को web3 को ग्रैब करना। लेकिन एक अपॉर्चुनिटी है आपके पास और उससे आप इसके कुछ टोकन जो मासा प्रोटोकॉल के जो टोकन है वो कुछ टोकन फ्री में अर्न कर सकते हो। मैं आपको बता दूं सबसे पहले इसकी खास बात क्या है, क्यों ये web3.0 का प्रोजेक्ट है और web3.0 को ये क्यों आगे बढ़ाना चाहता है। तो दोस्तों सबसे पहले इसका जो जो मेन जो पर्पज है वो web3 कम्युनिटी को बिल्ड करना है और दूसरी कम्युनिटी की हेल्प करके वो एक बड़ी कम्युनिटी रेडी करना चाहता है। जैसे मासा प्रोटोकॉल के 10 जो टोकन है एयर ड्रॉप में आपको मिलेंगे केवल एक डॉलर में, ठीक है। और एक डॉलर में अगर वो ग्रैब करते हो तो आपको बहुत सारे जो टोकन है आपको मिलने वाले हैं। तो बहुत सारे टोकन वो मिलने वाले, वो भी मैं दिखाऊंगा कौन से जो एनएफटी वगैरह मिलने वाले हैं आपको और किस तरह से एयर ड्रॉप इसकी ग्रैब की जाती है। लेकिन उससे पहले मासा जो प्रोटोकॉल है web3 प्रोटोकॉल है, मैं ये बताऊंगा कि मासा जो प्रोटोकॉल को लेना क्यों चाहिए, ठीक है, क्या इसके पीछे खास बात है, ठीक है। मासा प्रोटोकॉल को लेने के लिए इसको थोड़ा सा हम नीचे आते हैं, हम ये बताएंगे कि इसकी जो पार्टनरशिप है ऑलरेडी etherium से हुई हुई पड़ी है, पॉलीगॉन से हुई पड़ी है, binance स्मार्ट चेन के ऊपर हुई पड़ी है और सेलो के ऊपर है और बेस से हुई हुई है। तो जब भी इसी रीजन से इन बड़ी ब्लॉकचेन के ऊपर आप जो जो फ्री के एयर ड्रॉप है वो क्लेम करते हो, ठीक है। तो इसके अलावा मैं एक आपको आर्टिकल दिखाऊंगा, उसमें लिखा हुआ है कि Masa selected for Binance lab. तो binance लैब ने इसको सिलेक्ट किया है और एक वैल्यू मतलब एक इसको बोला है कि ये वैल्यूबल बिल्डर एक्सेलरेटर प्रोग्राम है और ये bnb chain के साथ इसका इंटीग्रेशन है, मतलब पार्टनरशिप है, ये हल्का नहीं है। अगर इसको binance चेन ने इसको अप्रूव किया है तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये binance के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। और इसका जो एक और कनेक्शन मैं आपको बताता हूं कि Vitalik Buterin's soulbound token the future of decentralization identification. तो Vitalik Buterin ने जो जो etherium का जो ऑनर है उसने ऑलरेडी बोला है कि ये जो सोल बाउंड टोकन है वो आने वाले टाइम में बहुत जबरदस्त इकोसिस्टम होगा और हर आइडेंटिटी के साथ जुड़ा होगा। तो दोस्तों विटालिक का विजन है, उसी विजन को पूरा करने के लिए MASA FINANCE, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जस्ट एक ऐसे ही बोल दिया है कि इंटरनल कोई ना कोई इनकी पार्टनरशिप है। और MASA FINANCE का जो नेम जो इकोसिस्टम है, नेम सर्विसेज है, नेम जो टोकन है, ठीक है, name name soul bound token है, वो etherium के ऊपर है, किसी और इकोसिस्टम के ऊपर नहीं है, मतलब etherium ब्लॉकचेन के ऊपर है। लेकिन जो हम आज करने वाले हैं ये binance चेन के ऊपर है, ठीक है। वो थोड़ा महंगा, वो बाद में बताएंगे आपको, लेकिन आज जो फ्री में वन डॉलर खर्च करके आपको एक दस टोकन इसके वो मिलेंगे और बहुत सारे एनएफटी मिलने वाले हैं, ठीक है। वो एनएफटी इसी प्रोजेक्ट के नहीं है, जिन जिन प्रोजेक्ट के साथ इनकी पार्टनरशिप हो रही है, समझ लो इनकी जो पार्टनरशिप है, जब तक इनका टोकन लॉन्च नहीं होता, अगर 100 प्रोटोकॉल के साथ है तो 100 अलग अलग आपको एनएफटी क्लेम करने को मिलेगी। जस्ट थोड़ी सी फीस देनी है, वो एनएफटी आपका, और जब एनएफटी का जो भी रेट होगा, कुछ एनएफटी का यूज केस है वो आप क्या कर सकते हो, स्टेक वगैरह कर, करके उनके टोकन अर्न कर सकते हो, मतलब काफी चीजें अलग अलग यूज केस है, ठीक है। अब हम जो मेनली वन डॉलर से इनका जो ग्रीन एनएफटी है, ग्रीन एसबीटी जो है, उसको हम ग्रैब करेंगे और उसके लिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको चीजें बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले जो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दिया है, उस वो लिंक को कॉपी करके आप यूआरएल में टाइप करोगे तो आपको यूआरएल में ऐसा एक इकोसिस्टम मिलेगा, ठीक है। तो आ, ये याद रखना, किसी भी और वेबसाइट पे जाके करने की कोशिश नहीं करना, because आ, आपको जो लिंक है वो मिल ही नहीं पाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी को यूज करना, और गलत इधर उधर चलेगा तो बड़े कंफ्यूज हो जाओगे, तो कंफ्यूजन बिल्कुल क्रिएट नहीं करनी। सिंपल जैसा मैं समझा रहा हूं तो आपको ऐसा ऐसा करना है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा इकोसिस्टम आ जाएगा, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि एक million Masa token prize pool, तो एक मिलियन मासा टोकन मिलने वाले हैं और earn ten Masa token of for each new user. जो भी नया यूजर आएगा इनका एसबीटी, जो ग्रीन एसबीटी लेता है, जो एनएफटी लेता है इनका, तो उनको दस टोकन मिलेंगे मिलेंगे, ऐसा ये बोल रहे हैं। और इस सबसे पहले हमें इसके लिए लेने के लिए क्या करना है, मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं आपको। सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखना है, पहले नाम लिखना है, उसके बाद ईमेल लिखना है। जब नाम और ईमेल लिख दोगे उसके बाद एग्री के बटन पे क्लिक करना है, तो गेट वेरीफाइड पे क्लिक करना है, उसके बाद वेरीफाइड पे क्लिक कर दिया है। और इसके बाद जैसे गेट वेरीफाइड पे क्लिक करेंगे तो ऐसा ही एक ऑप्शन आ जाएगा। इस ऑप्शन में क्या होगा, जो जो आपकी जो चेन, जो bsc chain आपने metamask में सिलेक्ट करनी है, तो आपका जो metamask है वो बीएससी के चेन के साथ ऑलरेडी है। जैसे मेरा ऑलरेडी था metamask में bsc chain सिलेक्टेड था ऑलरेडी, तो वो क्या होगा, वो इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन, ये सारे आप देख रहे हो ना, ये सारे जो एनएफटी आपको मिलने वाले हैं, ठीक है, और ये फ्री में आपको ग्रैब होंगे। और ये, ये जो थ्री डी का ये बड़ा जबरदस्त है। और कुछ जो, जो टोकन है, जो एनएफटी है, वो आपकी जो अगर आप लकी हो तो आपको जिसकी वैल्यू फ्यूचर में बहुत ज्यादा होने वाली है। और मासा टोकन क्योंकि web3 इकोसिस्टम है और बहुत सारी कम्युनिटी के साथ ये पार्टनरशिप करने वाला है। मैं देख रहा हूं हर चौथे दिन एक नया पार्टनर होता है उनका और एक नया एनएफटी यहाँ पे होता है। तो जब तक इनका टोकन लॉन्च नहीं होता, तो दोस्तों ये बहुत अच्छा चांस है आपको मासा जो ग्रीन एनएफटी लेके ये सारे जो टोकन्स है, जो सारे एनएफटी है, ठीक है, एनएफटी ड्रॉप जैसे प्लांट क्रॉसिंग एसबीटी ड्रॉप ये अभी रिसेंटली में आया है, ठीक है, तो ये आप कर सकते हो, ये भी अवेलेबल है। जो क्लाउड बेस्ड फाइनेंस का जो जो एनएफटी है वो भी अवेलेबल है। टॉप ग्लोबल लिमिटेड एडिशन ये भी अवेलेबल है। तो दोस्तों बहुत सारे आर्कोमिया का जो ये जो एनएफटी से रिलेटेड इकोसिस्टम है ये भी अवेलेबल है। और ये मैं बताऊं आपको जो टॉप ग्लोबल है ये एक फुटबॉल से रिलेटेड एक जो गेमिंग इकोसिस्टम आ रहा है, मतलब ये सारे अपने टोकन लेके आ रहे हैं, गेमिंग सिस्टम कोई को, कोई कैसा प्रोजेक्ट है वो सब लेके आ रहे हैं और ये सब एक साथ जुड़ रहे हैं इस प्लेटफॉर्म के जरिए, मासा प्लेटफॉर्म के जरिए, और आप, आप लोगों को रिवार्ड दे रहे हैं, ठीक है। रिवार्ड लेना और इतने सस्ते में मिलना बहुत अच्छी बात है। तो आप यही वेब 3.0 का इकोसिस्टम है, अगर आप इसको यूज करते हो तो आपको थोड़ा सा यूज नहीं करना, जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करके क्लेम करना है। सबसे पहले हमें क्या क्लेम करना है जिससे आप ये सारे एनएफटी क्लेम कर पाओगे। मासा जो आ, का जो ग्रीन एनएफटी है यहाँ पे ये ये वाला जो एनएफटी है जिसमें one million Masa token referral program लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हमने क्या करना है, सबसे पहले हमें यहाँ पे क्लिक करना है, कनेक्ट हो जाएगा वॉलेट। तो यहाँ पे हमने क्लिक कर लिया, यहाँ पे चार चेन आएगी, तो आपने कौन सी चेन सिलेक्ट करनी है, आपने मिंट ऑन बीएससी सिलेक्ट करना है, बिकॉज हम समझते हैं कि फ्यूचर में binance के साथ इसकी पार्टनरशिप है तो binance के ऊपर आने में इसे कोई दिक्कत नहीं होगी। और binance की फीस और ट्रस्ट वर्थी जो चेन है, दूसरी चेन का क्योंकि etherium पे करना बेकार है, मिंट ऑन पॉलीगॉन पे करना भी बेकार है, बिकॉज पॉलीगॉन के ऊपर भी कई बार क्या होता है वो थोड़े से एरर वगैरह आ जाता है। सेलो इतना जो जनरली यूज नहीं होता, तो बाइन bsc chain है उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे जो जो bsc chain है, ये मेरे ख्याल में मेरी वीडियो के चक्कर में आपको दिख नहीं रहा होगा, तो यहाँ पे ये जो मेरा कर्सर है ना, तो यहाँ पे बीएससी है, तो मिंट ऑन बीएससी पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐसा एक ऑप्शन आ जाएगा, get verified to start referral. तो क्या करना है, इसको वेरीफाइड करना है हमको रेफरल स्टार्ट करने के लिए, तो यहां पे हम क्लिक करेंगे। To eligible for Masa Green, we kindly ask you prove that you are human. ठीक है, हमें ये ये बताना है कि हम ह्यूमन है, कोई जनरेटेड कोई मशीन वगैरह एआई नहीं है। तो प्रूफ करने के लिए हमें अपना एक नंबर देना पड़ेगा, जो भी आप यूज कर रहे हो, जो भी नंबर है या फैमिली का जो भी नंबर है, आप उसको आ, क्या कर सकते हो, उसको आप यहाँ पे लिख सकते हो।
जब आप फोन नंबर लिख दोगे उसके बाद I am not a robot पे क्लिक करना है हमने, और उसके बाद यहाँ पे स्टेयर्स का, जैसे यहाँ पे स्टेयर लिखा हुआ है, आपके उसके अंदर कुछ स्टेयर या कुछ भी चीजें लिखी होगी तो वहां पे क्लिक करना है। अगर स्टेयर लिखा है तो स्टेयर, स्टेयर पे क्लिक करना है, कितनी भी स्टेयर है वहां पे क्लिक कर दो। और कोई मुझे स्टेयर दिख नहीं रही है तो यहाँ पे वेरीफाई कर दो। इससे आप ये पता चल जाएगा कि आप एक ह्यूमन है, कोई किसी भी तरह की कोई बोट नहीं है। तो जब ये I am not a robot पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा मिंट मासा ग्रीन एसएफडी, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें एक मैसेज आएगा, मैसेज आएगा तो वो क्या करना है, हमने मैसेज को मोबाइल पे जो मैसेज आएगा, जो कोड आएगा वो इसमें लिखना पड़ेगा आपको। वो कोड हमें मैसेज यहाँ पे अगर मिल जाए तो हम यहाँ पे इसको लिख देंगे, लिख दिया है। और यहाँ पे ये क्या है, फो, फोन नंबर को वेरीफाइड कर लेंगे, ठीक है। वेरीफाइड करने के बाद यहाँ पे एक डॉलर देने के लिए यहाँ पे फीस का ऑप्शन आएगा। तो फीस एक डॉलर इसमें अभी टोटल जो फीस के साथ जो लग रहे हैं, जो गैस के लग रहे हैं जीरो पॉइंट पंद्रह के आसपास, मतलब पंद्रह सेंट के आसपास लग रहे हैं, जो कुछ भी नहीं होता। और फीस तो पंद्रह सेंट लग रही है और टोटल जो लग रहे हैं वो एक डॉलर अठारह सेंट लग रहे हैं, ठीक है। तो उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंफर्म कर देंगे। तो यहाँ पे एक मैसेज आ जाएगा, hurray you are successfully verified. तो start inviting your friend earning Masa token for the for more your referral and more you earn, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, आपका जो मासा जो टोकन के जो टेन जो टोकन है वो कंफर्म हो गए हैं। जब भी ये टीजी आएगा इनका तो आपको टेन टोकन आपके वॉलेट में मिल जाएंगे, और जब वॉलेट में मिल जाएंगे तो आप उनको बेच सकते हो या लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये जो मासा टोकन जो रियल web3 इकोनॉमी को एक साथ, जो कम्युनिटी है उसको एक साथ ही एक जगह लेके आ रहा है और जोड़ रहा है साथ, तो ये समझ लो कि जब इनका जो टोकन आएगा वो कितना ज्यादा you know hype create करने वाला है और कितना ज्यादा आगे बढ़ने वाला है। तो दोस्तों ये जो अपॉर्चुनिटी है, टेन टोकन भी कई बार हजार डॉलर बन जाते हैं। तो ये बात याद रखना कि किसी भी टोकन को फ्री की जो एयर ड्रॉप है, मतलब ऑलमोस्ट फ्री एक डॉलर कुछ भी नहीं होता। अगर आपको ऐसी कोई एयर ड्रॉप मिल रही है तो वो आपको मिस नहीं करनी चाहिए। जब ये आपको एयर ड्रॉप मिल जाएगा और ऐसा ऑप्शन आ जाएगा तो आपको फिर दोबारा से आपको क्या करना है, फिर से उसी लिंक के ऊपर जाना है। जब आप उस लिंक के ऊपर जाओगे फिर ऐसा ऑप्शन आएगा आपको, और जब ऐसा ऑप्शन आएगा, ठीक है, उसमें क्या करना है आपने वन बाय वन ये सारे जो एयर ड्रॉप्स को क्लेम करना है। और जो जब जैसे जैसे वो आप करते जाओगे क्लेम, ये जो कुछ एनएफटी आपके पास आ, आपके इसके अंदर आ जाएंगे आपके metamask में, और वो एनएफटी जब भी मार्केट में ये जो एनएफटी आएंगे ट्रेड होने के लिए, तो आप इसको बेच के अपने सारे you know अपने पैसे पूरे कर सकते हो। इवन आप बहुत ज्यादा फायदे में आने वाले हो मेरे हिसाब से, ठीक है। तो इस, इस एयर ड्रॉप को मिस मत करना। इसके ऊपर अभी एक दो तीन चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ इसके ऊपर ए ड्रॉप है, पर मुझे ऐसे लग रहा है इसकी इसमें 100, 200, 300 ए ड्रॉप भी होगी। और जिन जिन लोगों ने एक डॉलर इन्वेस्ट किया है इसके अंदर, तो उनके पास बहुत तगड़ी अपॉर्चुनिटी आने वाली है फ्यूचर में। और ये भी हो सकता है ये सारे जो प्रोजेक्ट हैं, अगर इनके जो एनएफटी आप होल्ड करो तो क्या पता इन प्रोजेक्ट में से काफी प्रोजेक्ट आपको इनके टोकन भी कुछ गिफ्ट में कर दे, ठीक है, एक रिवार्ड दे दे। तो कहीं ना कहीं जो वेब थ्री इको, इकोनॉमी है उसका कुछ फायदा उठा लो, ठीक है। कल को ये ना हो कि ये, ये इसका जो प्राइस बढ़ जाए, आप कहोगे मिस हो गया, ठीक है। मिस होने वाली जो चांस है वो चले गए, और आने वाले टाइम में जो अगर आपने अच्छे काम किए होंगे यहाँ पे तो अच्छा फायदा आप फ्यूचर में उठा सकते हो। याद रखना जो एम, जो मासा जो है, मासा डॉट फाइनेंस है, ये वेब थ्री इकोनॉमी का प्रोजेक्ट है, ये कम्युनिटी को आगे बढ़ाता है और खुद ब खुद दूसरी कम्युनिटीज को आगे बढ़ाती है। तो एक दूसरे की हेल्प से ये प्रोजेक्ट चलता है, तो बहुत ही जबरदस्त इकोसिस्टम है, तो इसका फायदा उठाइए पूरा, ठीक है। ये छोटा सा वीडियो था मासा जो डॉट फाइनेंस का जो ग्रीन एस बी टी लेने के लिए, ये जो ग्रीन एस बी टी है ना, इसको हमने लेना है। उसके बाद हमें ये सारे ड्रॉप क्लेम करने हैं वन बाय वन, ठीक है। तो आ, 10 टोकन आपको इसके मिलेंगे और ये जो सारे एयर ड्रॉप आपके। अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है आपको तो हमारा जो चैनल है वो आप cryptonic1 करके है, वो भी डिस्क्रिप्शन में है। आप अगर उसको आ, कोई हेल्प के लिए यूज करना चाहे, जैसे आप हेल्प चाहिए आपको इसके लिए, तो आप हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम, तो उसके अंदर हमें कोई भी क्वेश्चन होगा आपको उसका जवाब मिल जाएगा, ठीक है। Thank you very much, have good one, take care and bye bye.